लोलार्क षष्ठी छठ, lalai chhath kab haiलोलार्क कहाँ मनाया जाता है, कौन से महीने में मनाया जाता है? Hello everyone, welcome back to my channel kunj Official, our your channel. कैसे हो आप लोग? आई होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। लोलार्क षष्ठी को lalai chhath, लोलार्क छठ, स्कंद छठ, सूर्य षष्ठी भी कहा जाता है। लोलार्क कुंड का स्नान कब है? 2023। लोलार्क षष्ठी 2023 में भाद्रपद शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि दिन गुरुवार अनुराधा नक्षत्र दिनांक 21 सितंबर को मनाया जाएगा। इस पर्व में पूरे देश से बड़ी मात्रा में श्रद्धालु स्नान करने पहुंचते हैं। लोलार्क कुंड वाराणसी, एक डुबकी से ही सारी मन्नतें होती हैं पूरी। इसे वाराणसी बोलिए या काशी या बनारस, तीनों ही नामों से जाना जाने वाला ये भारत का एक ऐसा शहर है जहां लोग आस्था के कुंड में डुबकी लगाकर अपने जीवन को पवित्र करने आते हैं। वैसे तो अपने देश में हिंदू धर्म की आस्था के अनेक केंद्र हैं, कई ऐतिहासिक तीर्थ स्थलों और मान्यताओं के रूप में विद्यमान हैं, लेकिन वाराणसी शहर हिंदुओं का एक ऐसे तीर्थ स्थल है जहां पहुंचना लोग अपना सौभाग्य मानते हैं। यहां गंगा जैसी पवित्र नदी बहती है जिसके किनारे 100 से भी अधिक घाट बने हैं। गंगा नदी के इन्हीं घाटों में प्रचलित तुलसी घाट के निकट एक प्राचीन कुंड है जहां मान्यता है कि इसमें एक डुबकी लगाने से ही सारी मान्यताएं पूरी हो जाती है। काशी के काशी के भदैनी में स्थित इस कुंड को कोलार्क कुंड के नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि इस कुंड का निर्माण सतयुग में हुआ था, जिसका उल्लेख महाभारत में भी मिलता है। और कुछ समय बाद इंदौर की रानी अहिल्याबाई ने कीमती पत्थरों से सजवाकर इस कुंड का पुनः जीर्णोद्धार भी करवाया था। कोलार्क कुंड में में भादो मास में कोलार्क षष्ठी त्यौहार बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। हर साल इस कुंड में डुबकी लगाने के लिए लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंचते हैं। लोलार्क कुंड क्या है? वाराणसी में स्थित लोलार्क कुंड एक ऐसा कुंड है जहां एक बार सच्ची श्रद्धा से स्नान कर लेने से ही सारी मन्नतें पूरी हो जाती हैं। इस लोलार्क कुंड में उतरने के लिए उत्तर, दक्षिण और पश्चिम तीनों दिशाओं से 35 लंबी सीढ़ियां नीचे उतरती है। कुंड के पूर्वी दिशा में एक दीवार है जिससे पानी अंततः गंगा नदी में जाकर मिलती है। भूरे लाल पत्थरों से निर्मित अद्भुत वास्तुकला वाले इस लोलार्क कुंड का दूसरा नाम सूर्य कुंड भी है, क्योंकि वाराणसी में सूर्य उदय होने पर सूर्य की पहली किरण इस कुंड में ही पड़ती है। लोलार्क का लोलार्क कुंड का इतिहास क्या है? History of Lolark Kund. Lolark Kund Varanasi सतयुग त्रेता युग से लोगों की मन्नतें पूरी करता आ रहा है। लोलार्क कुंड के नाम के पीछे एक ऐतिहासिक मान्यता है। इस मान्यता के अनुसार एक विंधुमाली राक्षस जो शिव भक्त था, उसे सूर्यदेव ने परास्त किया था। अपने भक्त की हार से क्रोधित होकर भगवान शिव हाथ में त्रिशूल लेकर सूर्यदेव की ओर जा रहे थे। भगवान शिव से घबराकर भागते हुए सूर्यदेव अपने रथ के साथ पृथ्वी पर इसी स्थान पर गिरे थे। तब से इस स्थान का नाम लोलार्क पड़ा। लोलार्क कुंड में स्नान करने से सारी मन्नतें पूरी हो जाती है और त्वचा से जुड़े रोग खत्म हो जाते हैं। लोलार्क कुंड के लिए लोगों की इतनी श्रद्धा के पीछे भी एक लोक मान्यता है। इस मान्यता के अनुसार पश्चिम बंगाल के एक राजा चर्म रोग से पीड़ित थे और उनकी कोई संतान भी नहीं थी। एक ऋषि के बताने पर उन्होंने भाद्रपद की शुक्ल पक्ष की षष्ठी के दिन लोलार्क कुंड में अपनी पत्नी के साथ स्नान किया। लोलार्क कुंड में उन दोनों के स्नान करने से राजा को न केवल अपने चर्म रोग से मुक्ति मिली, बल्कि उन्हें पुत्र रतन भी प्राप्त हुई। 2023 में लोलार्क षष्ठी कब है? लोलार्क कुंड स्नान 2023 डेट। लोलार्क षष्ठी को ललई छठ, लोलार्क छठ, स्कंद छठ, सूर्य षष्ठी भी कहा जाता है। लोलार्क कुंड का स्नान कब है? 2023। लोलार्क षष्ठी 2023 में भाद्रपद शुक्ल पक्ष षष्ठी तिथि दिन गुरुवार, अनुराधा नक्षत्र, दिनांक 21 सितंबर को मनाया जाएगा। इस पर्व में पूरे देश से बड़ी मात्रा में श्रद्धालु स्नान करने पहुंचते हैं, इसलिए यहाँ स्नान के लिए कतार एक दो दिन पहले से ही लगनी शुरू हो जाती है। ये कतार एक से दो किलोमीटर लंबी दूरी तक भी हो सकती है। लोलार्क षष्ठी आने के पहले ही पूरे भाद्रपद महीने में यहाँ लखा मेला लगता है। लोलार्क कुंड आने का सही समय कब है? Lolark Kund visit best time. Lolark Kund आने का सही समय तो सितंबर महीने लोलार्क षष्ठी के दिन ही माना गया है। यहाँ पर लगने वाले लखा मेला को देखने के लिए जो श्रद्धालु यहाँ भादो माह में आते हैं, वे भी लोलार्क षष्ठी पर्व की रौनक को देख सकते हैं। हालांकि अन्य दिनों में भी इस कुंड में स्नान करने से आपको आत्मा की शांति प्राप्त होती है। एक बार फिर से बता देती हूँ लोलार्क षष्ठी कब है। जी हाँ, लोलार्क छठ जो है वो 21 सितंबर को मनाया जाएगा। दिन गुरुवार है, अनुराधा नक्षत्र, भाद्र माह के शुक्ल पक्ष को मनाया जाता है, तो आप इस दिन मना सकते हैं। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये छोटा सा वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep sub.